Hello friends, welcome to Hina chemical. Cypriol oil या इसको हम Nagarmotha भी बोला जा सकता है। डिस्टिलेशन प्रोसेस के द्वारा इसको निकाला जा सकता है। तो आज हम इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे, कौन-कौन से केमिकल के साथ ब्लेंड हो सकता है, रेडीमेड केमिकल perfume केमिकल के साथ भी कैसा ब्लेंड हो सकता है, उसके बारे में ये वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो उसका जनरल केस नंबर है 68916-60-9 है। कैटेगरी इसकी Fragrance कैटेगरी में आता है ये। अपीयरेंस इसका देखा जाए तो पेल येलोइश क्लियर liquid है, कई कई जगह पे brownish liquid भी देखा जा सकता है, डार्क brownish liquid में भी। और इसका ऑर्डर जो है वो अर्थी वुडी है, वेटिवर टाइप है, ड्राई स्पाइसी नोट भी है इसके अंदर और Patcholi नोट्स का भी टच है इसके अंदर। बहुत ही बढ़िया एक बेहतरीन essential oil बोला जा सकता है इसको। और ये ज़्यादातर Nagarmotha oil aroma therapy के अंदर भी यूज़ होता है, मेडिसिनल प्रॉपर्टी के तौर पे भी यूज़ होता है इसका, आयुर्वेदिक मेडिसिन में भी यूज़ होता है, होम्योपैथी मेडिसिन में भी यूज़ होता है, Fragrance इंडस्ट्रीज़ में भी बहुत बड़ा इसका यूज़ है, कॉस्मेटिक इंडस्ट्रीज़ के अंदर उसके जो परफ्यूमनरी बनते हैं उसके अंदर भी बहुत ही बढ़िया इसका यूज़ है। तो हम उसके कुछ रेडीमेड Fragrance के अंदर क्या चेंजेस कर सकते हैं और इसका दूसरे essential oil के साथ कैसे ब्लेंड बना सकते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये ऊद Fragrance के लिए बहुत ही बढ़िया एक essential oil है। ओरिएंटल नोट्स के ऊपर की जितनी भी Fragrance है उसको अर्थी वुडी नोट्स देना है और साथ-साथ में आपको थोड़ा सा स्वीट स्पाइसी नोट्स भी देना है। तो ये Nagarmotha oil बहुत ही बढ़िया रिएक्टेंट ऑयल है। अब इसका एक Accord देखेंगे। Drakkar Noir एक perfume कंपाउंड है, दूसरा है अजारू करके perfume कंपाउंड है। ये दोनों perfume कंपाउंड के साथ Cypriol oil मानी Nagarmotha oil, cedarwood oil and phenyl ethyl alcohol, इन सब का एक ब्लेंड Accord देखेंगे। उसका मेजरमेंट कैसा है डिस्कस करते हैं कि भाई Drakkar Noir जो है वो आपको 5 ग्राम लेना है, अजारू 5 ग्राम लेना है, Cypriol oil भी 5 ग्राम लेना है, Cedarwood oil and phenyl ethyl alcohol दोनों 2-2 ग्राम लेना है।
ये इतना बढ़िया Accord बनेगा आपका। Accord के सिवाय इसको डायरेक्ट perfume के तौर पे भी, ऊद नोट वाले perfume के तौर पे भी आप यूज़ कर सकते हो और बहुत ही बढ़िया रिएक्टेंट ये Accord है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसके बारे में। इसका दूसरा ब्लेंड देखते हैं अलग अलग Essential oil के साथ, और उसके साथ Iso E super as a solvent के तौर पे यूज़ करेंगे हम यहाँ पे। तो पहला Cypriol oil है, Patcholi है, Vetiver oil है, ginger root oil and Iso E super, इतने केमिकल का एक Accord देखते हैं। Cypriol oil मानी Nagarmotha oil आपको चार एम एल लेना है। यहाँ आप एम एल में भी मेज़र ले सकते हो या ग्राम में भी ले सकते हो। Patcholi ऑयल एक एम एल लेना है, Vetiver oil दो एम एल लेना है, Ginger root oil आपको एक एम एल लेना है और Iso E super दो एम एल लेना है। दस एम एल का एक Accord तैयार होगा। ये Accord ओरिएंटल वुडी Fragrance में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है, ख़ास तौर पे मिडल नोट को स्ट्रॉन्ग बनाता है ये Accord. और ऊद बेस के जितने भी perfume है, जितने भी इत्र है कि perfume है मार्केट में, तो उसके मिडल नोट्स को स्ट्रॉन्ग बनना बनाना है आपको, तो ये Accord का ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आपको मिलेगा इसमें से। अब कुछ दूसरे Accord भी देखते हैं कि रेडीमेड Fragrance जो है उसमें थोड़ा सा ट्विस्ट करना है। जैसे कि सिगार का एक perfume है, ऊद का perfume है, फिर कोई भी ऊद लेवल का वुडी स्पाइसी perfume है, ठीक है, तो उसमें आप Cypriol, Nagarmotha, Cashmeran और Vera spice, IFF का Vera spice है, वो नहीं है तो आप Iso eugenol का भी यूज़ कर सकते हो। तो इसका एक Accord देखते हैं हम। ये Accord में आपको Cypriol 6 ml लेना है। Cashmeran जो है वो टेन परसेंट डाइल्यूटेड वाला लेना है, डायरेक्ट ओरिजिनल कॉन्सेंट्रेट लेना नहीं है आपको। टेन परसेंट डाइल्यूटेड Cashmeran आपको दो एम एल लेना है। Vera spice या Iso eugenol आपको दो एम एल लेना है, दोनों में से कोई भी एक ले सकते हो आप। ऐसे दस एम एल का एक Accord बनाओ। ये Accord का आउटपुट एक बेहतरीन अर्थी वुडी स्पाइसी नोट के ऊपर आएगा।
और बहुत ही बढ़िया कोई भी ऊद नोट्स है उसको बहुत ही बढ़िया टच देगा, बहुत ही एक उठाव देगा, फैलाव भी लाएगा perfume के अंदर। ओरिएंटल नोट है, उसके साथ साथ थोड़े बहुत एक्वेटिक नोट के अंदर भी ये Accord बहुत ही अच्छा काम करता है। Nagarmotha oil भी बहुत ही अच्छा काम करता है इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, ये आज का वीडियो था Nagarmotha oil के बारे में, Cypriol oil के बारे में। हमने इसका essential oil distillation plant के थ्रू बनवाया है। बहुत ही बढ़िया हंड्रेड परसेंट कॉन्सेंट्रेट ऑयल है ये। जिसको भी चाहिए वो व्हाट्सएप पे मैसेज छोड़ सकता है। तो आज का वीडियो था Nagarmotha oil, Cypriol oil बोला जाता, बोला जा सकता है। बहुत ही बढ़िया रिएक्टेंट ऑयल है। टोबैको इंडस्ट्रीज़ के अंदर भी इसका काफ़ी यूज़ है। टोबैको फ्लेवर बनाने में भी इसका बहुत ही बढ़िया यूज़ होता है Nagarmotha oil का। और बहुत ही अच्छा Vetiver oil के साथ Nagarmotha oil यूज़ करोगे तो टोबैको जो फ्लेवर बनेगी आपकी वो ज़बरदस्त रिएक्टिंग फ्लेवर बनेगी और बहुत ही बढ़िया फ्लेवर बनती है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो था Nagarmotha oil के बारे में। आप ये हमारा वीडियो देख रहे हैं इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद, गुड डे।